जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर आप आसानी से समझ पाएंगे वह है प्रकाश, और साथ ही बताऊंगा प्रकाश के स्रोत, और फिर बताऊंगा मैं प्रकाश का, यहाँ पर लिखा हुआ कि प्रकाश के स्रोत कौन-कौन से हैं। तो यही आज के इस video में क्लियर करेंगे। तो गाइज आगे बढ़ने से पहले आप सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल sciencemahal पर। आइए दोस्तों अब हम जानते हैं कि आखिर ये प्रकाश है क्या, प्रकाश हम किसे कहते हैं। तो बस आपको यहाँ पर ये बात ख्याल रखने की ऊर्जा को ही हम प्रकाश कहते हैं। तो गाइस क्या आपको मेरी बात समझ आई, प्रकाश हम किसे कहते हैं? तो गाइस हम ऊर्जा को ही प्रकाश कहते हैं, आपको यही ख्याल रखनी है, ठीक है। ज़्यादा कुछ विशेष यहाँ पर ख्याल नहीं रखनी है। तो आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है आप आसानी से देखिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि प्रकाश ऊर्जा का रूप है। तो आप सही समझे, प्रकाश हमारा क्या है, एक एनर्जी का रूप है, ठीक है, और जिसके कारण हम किसी भी वस्तु को देख पाते हैं या देख सकते हैं। अगर प्रकाश ना होगी तो हम किसी भी चीज़ को नहीं देख पाएंगे और साथ ही हम जीवित भी नहीं रह पाएंगे, क्योंकि प्रकाश ही हमारा ऊर्जा है। जब तक प्रकाश है जब तक हम हैं। ओके, तो यहाँ पर थी छोटी जानकारियाँ, और अब चलिए समझते हैं आगे की बातें कि और इस video में हम क्या सीखने वाले हैं। तो अगला जो हमारा आता है कि प्रकाश के स्रोत क्या है, किसे कहते हैं प्रकाश के स्रोत। तो इजीली आप यहाँ पर समझेंगे तो प्रकाश के स्रोत हम किसे कहते हैं। तो आसानी से मैंने लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको मिल क्या रहा है कि वह वस्तु, जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, वह वस्तु जहाँ से प्रकाश निकलता है। कोई भी आप वस्तु ले लीजिए जहाँ से उससे प्रकाश निकलता है तो वही आपको क्या कहलाता है, प्रकाश के स्रोत। यानी कोई भी वस्तु से अगर आपको प्रकाश निकलेगा, लाइट निकलेगा, तो वही आपको क्या कहलाता है, प्रकाश के स्रोत, ठीक है। तो क्या आपको मेरी बात समझ आई? तो अब चलिए समझते हैं आगे की बातें कि और अब हम क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो video काफ़ी छोटा है और आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए, छोटी मोटी जानकारियाँ से ही आप बहुत कुछ सीख पाएंगे। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो अगला जो हमारा बात है वह है कि क्या है, प्रकाश के कौन-कौन से स्रोत है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रकाश के स्रोत कौन-कौन से हैं, मैंने उल्टा यहाँ पर पढ़ लिया, तो आपको यहाँ पर घबरानी नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो प्रकाश के दो स्रोत होते हैं। जी हाँ साथी, हमारा जो प्रकाश होता है, जो लाइट होता है, उसका ना दो स्रोत होते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आसानी से आपको दिख क्या रहा है कि प्रकाश के दो स्रोत हैं, और साथ ही यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि प्रकाश, यहाँ पर देख, देख सकते हैं दो है। तो पहला जो होता है प्राकृतिक स्रोत और हमारा जो दूसरा होता है मानव निर्मित स्रोत। अब समझना यह है कि प्राकृतिक स्रोत हम किसे कहते हैं। तो गाइस प्राकृतिक कहने का मतलब ये होता है कि जिसको किसी ने नहीं बनाया। जी हाँ साथी, प्राकृतिक कहने का मतलब यह कि जिसको किसी ने नहीं बनाया। क्या मेरी बात आपकी कानों तक आसानी से पहुंच रही है? तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो प्राकृतिक स्रोत यानी प्राकृतिक में क्या-क्या ऐसे हैं जो प्रकाश देते हैं, तो आप आसानी से समझ सकते हैं। एक होता है सूर्य और एक होता है तारे और एक होता है ग्रह। तो आप ये सब आसानी से समझ पाएंगे। तो पर-, प्राकृतिक स्रोत क्या है तो प्रकाश के, तो हमारा होता है सूर्य, तारे और ग्रह। तो आप यहाँ पर इजीली लिख पाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर वीडियो को रोके और लिखिए। और अगला जो हमारा आता है मानव निर्मित स्रोत। मानव निर्मित स्रोत कहने का मतलब ये है कि मनुष्य द्वारा, यानी इसको हम कह सकते हैं संश्लेषित स्रोत भी यहाँ पर कह सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर होता है मानव निर्मित स्रोत, यानी मनुष्य द्वारा बनाया गया आपको प्रकाशीय स्रोत आपको क्या कहलाता है, ये आपको मानव निर्मित यहाँ पर स्रोत कहलाता है। तो आप आसानी से देख सकते हैं कि मनुष्य क्या क्या बनाते हैं, तो टॉर्च, बल्ब, मोमबत्ती इत्यादि, ट्यूबलाइट, हैलोजन, बहुत सारे ऐसे चीज़ होते हैं जो मनुष्य द्वारा बनाए जाते हैं। तो क्या आपको प्राकृतिक स्रोत, सॉरी यहाँ पर प्र-, प्रकाश के स्रोत आपको समझ आई कि प्रकाश के कितने स्रोत है, दो स्रोत है, एक तो प्राकृतिक जिसको किसी ने नहीं बनाया, जैसे सूर्य और तारे और ग्रह, इसको किसी ने नहीं बनाया, ठीक है। और इसके बाद आता है मानव निर्मित स्रोत, जिसको मनुष्य बनाते हैं उसको ही हम कहते हैं मानव निर्मित, ठीक है। तो जैसे टॉर्च हो गया, बल्ब हो गया, मोमबत्ती हो गया और इत्यादि, ओके। तो आप यहाँ पर आसानी से सीख गए। तो गाइज वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। और मेरे प्यारे साथी, अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीख मिलता है तो यार भाई को एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर देना। मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिख लीजिए, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ।